Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Seema Tripathi Haq Se Housewife. बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके ही चैनल सीमा त्रिपाठी हक से हाउसवाइफ में। और आप लोग सब कैसे हैं? I hope बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और अभी इतना लास्ट 1 वीक से, 1 वीक क्या 10 दिन से बैक टू बैक इतने फेस्टिवल आए ना, तो आप उसकी थकान मेरी आंखों में देख सकते हैं। इतनी नींद भरी हुई है और मुझे लग रहा है कि मैं कितना सो लूँ। आज तो मैं बहुत लेट उठी, फिर भी मुझे बहुत नींद आ रही है गाइज़। और लेट उठने के कारण ना सब कुछ इतना लेट हो गया। अभी 1 बज रहा है, मेरा लंच भी नहीं बना है। और अभी मैं बनाऊंगी लंच, दाल चावल करेले की सब्ज़ी। करेला इतना टाइम टेकिंग सब्ज़ी होती है, लेकिन पतिदेव ले आए हैं तो नहीं बनाऊंगी तो ख़राब हो जाएगा, तो आज मैं बना दूंगी और रोटी सेकूंगी। तो ये सब करने के बाद अब आ रही है हमारी हरतालिका तीज, तो आज उसकी भी शॉपिंग करनी है। अम्मा को जाऊंगी मैं साड़ी दिलाने, उन्होंने कहा कि अपनी पसंद से मुझे साड़ी खरीदवा दो, तो अभी उनको जाऊंगी मैं 4 बजे से जाऊंगी मार्केट अम्मा को साड़ी दिलाने। और मेरी साड़ी तो मैंने पहले ही तैयार कर ली और अब इतनी थक गई हूँ ना, मैं अपनी सारी शॉपिंग ऑनलाइन ही करूँगी। जो भी मुझे लेना होगा थोड़ा बहुत मैं मार्केट चली जाऊँगी, लेकिन और सब मैं ऑनलाइन कर लूँगी। तो आप ब्लॉग में बने रहिएगा, वीडियो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो गाइज़ मेरा घर ना एकदम रोड पे, इतनी बैकग्राउंड से इतनी आवाज़ आती होगी ना गाड़ी वगैरह चलने की, तो मैं आपसे ज़रूरी बात कहना भूल गई कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, बेल आइकन हिट कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। ठीक है, तो आप ब्लॉग में बने रहिए। तो अभी चलती हूँ किचन में और ले लेती हूँ अपना ये हथियार। कोई शूट करने वाला तो है नहीं गाइस, इसी से अपना काम चला रही हूँ। तो आज मैंने शैम्पू भी कर लिया था और इतना चिपकू चिपकू, ये एकदम बेकार शैम्पू है, चाहे जितना कर लो बाल एकदम चिपकू रहता है। अभी हेयर कलर भी करना है, एक हफ्ते मुश्किल से चलता है मेरा कलर बाल का। तो अभी हेयर कलर अब 2-4 दिन बाद ही करूँगी, जब तीज आ जाएगी नज़दीक तब करूँगी। ये देखिए फिर पी आवाज़ शुरू, आप लोग इसको इग्नोर करिएगा, ठीक है, सिर्फ मेरी बातों पे ध्यान दीजिएगा। चलिए चलते हैं किचन में। करेले को मैंने छील के धो के रख लिया था और अब मैं बनाऊंगी इसका भरवा करेला बनाऊंगी, ठीक है। चढ़ा देती हूँ दाल और ये बना लेती हूँ भरवा करेला।
डब्बे जब खाली होते हैं ना तो मैं पूरा खाली करके इससे वॉश करके तब फिल करती हूँ। मतलब एक बार भर देती हूँ, जब पूरा ख़त्म हो जाता है फिर डब्बा मैं वॉश करती हूँ तब फिल करती हूँ। लहसुन वगैरह सब छील के रखे रहते हैं पहले से ही।
तो गाइज़ जैसे आप रात में कुछ तैयारी करके रखेंगे ना अपने सुबह के काम का, तो आपका सुबह का काम थोड़ा हल्का हो जाता है। जैसे लहसुन वगैरह मैं रात में ही छील के रख देती हूँ या अम्मा को दे देती हूँ, वो छील देती हैं। तो अभी देखिए ये सब मेरा काम हल्का हो गया है। और अभी भरवा करेला बनाने के लिए मैं इसमें थोड़ा सा अचार का मसाला भी मिक्स करती हूँ, इससे बहुत ही टेस्टी बनता है भरवा करेला, भिंडी, आपको जो भी बनाना हो। तो जब मैं अचार बनाती हूँ ना, उसका थोड़ा सा सूखा मसाला मैं हटा देती हूँ और वो थोड़ा मिक्स करूँगी। और ये अचार, आम के अचार का जो मसाला होता है, मिर्ची का नहीं, आम के अचार का ज़्यादा टेस्टी बनता है, क्योंकि आमचूर की जगह आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें मैं वह सूखा वाला मसाला, थोड़ा सा आम का अचार का मसाला, हल्दी पाउडर, नमक और लहसुन क्रश करके या पीस के आप डाल दें, तो ऐसे बहुत ही टेस्टी भरवा करेला या भिंडी बनता है। तो मैं अभी वहीं पे यहाँ पे वही बना रही हूँ, तो आप भी ऐसे ट्राई कर सकते हैं।
सो गाइज़ यहाँ पे मुझे इतनी भयानक नींद आ रही है। किचन का काम, लंच वगैरह सब समेट के उसके बाद मैं सो गई, अब उठ ही नहीं पा रही हूँ। और अम्मा बार बार मुझे आके उठा रही हैं, अभी भी बाहर से देख रही हैं कि ये तैयार नहीं हो रही है, उनको मार्केट जाना है और मुझे इतनी भयानक नींद आ रही है, पता नहीं क्या हो गया है। तो सोचे थोड़ा चाय बना के पी लूँ तो फिर नींद खुल जाएगी। और अभी अम्मा के साथ ना साड़ी पहन के जाना पड़ेगा मार्केट, और मुझे ऊपर कमरे से अपनी साड़ी भी लानी पड़ेगी। चलिए देखती हूँ, पहले चाय बना के पी लेती हूँ अभी। तो गाइज़ यहाँ पे रेडी हो गई हूँ और ये रेड कलर की साड़ी पहनी हूँ, क्योंकि मेरी अम्मा के लिए सिर्फ दो ही कलर बना है दुनिया में, लाल और पीला, मोस्टली पीला, कभी कभी लाल भी पहन लेती हैं। तो अम्मा वैसे कुछ बोलेंगी नहीं, मैं सूट पहन के चलूँगी, लेकिन उनको मन ही मन पसंद नहीं आएगा, इसलिए मैं साड़ी पहनी हूँ।
तो अभी अम्मा से मैच करते हुए मैंने लाल रंग की साड़ी पहन ली है, ठीक है। अभी अम्मा को दिखाती हूँ आपको। हाँ
हाँ,
देखिए गाइस, येलो कलर की साड़ी पहनी है, पीले रंग की। और अभी कौन से कलर की खरीदेंगी? पीला?
लाल।
अच्छा, इस बार लाल रंग की खरीदेंगी। <laughs> ठीक है, तो इस बार अम्मा को लाल रंग की साड़ी दिलाएंगे, ठीक है। सो गाइस अभी आ गई मार्केट से अम्मा को साड़ी दिला के। और अम्मा को साड़ी दिलाना बहुत मुश्किल काम है। एक तो उनका कलर डिसाइडेड रहता है कि वो सिर्फ लाल और पीला ही पहनेंगी, उसमें बॉर्डर नहीं होना चाहिए, वो एकदम हल्की होनी चाहिए, बिना बॉर्डर की साड़ी मिलती नहीं है। फिर भी किसी तरह मशक्क़त करने के बाद आई है साड़ी, मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये साड़ी ली है अम्मा, बंधेज की है, जयपुरी साड़ी। इसमें ये बॉर्डर है और ये पूरा ऐसे सुंदर है, कंफर्टेबल डेली वेयर, ज़्यादा हैवी वो पहन नहीं पाती हैं। तो ये देखिए, रेड ले रही थी तो मैंने कहा कि थोड़ा मैरून ही ले लो, कुछ चेंज हो जाए लाल पीला से। तो इसमें पीला भी है और मैरून कलर है, रेड नहीं है, ठीक है, थोड़ा चेंज हो जाएगा। तो ये साड़ी। तो अब बना लेती हूँ चाय शाम की। एक बार तो मैं पी के चली गई थी, अब सबके लिए बनाऊंगी। अम्मा लेट ही पीती हैं तो मैंने सोचा कि घर आके तब बनाएंगे चाय। तो अभी बनाऊंगी चाय और दिया बत्ती करूंगी, डिनर बनाऊंगी, ठीक है। तो आज का ब्लॉग मैं यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए बाय।